हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आइए आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। आज हम बनाते हैं गेहूं के आटे से मिनी समोसे। सो, इस, इस पहले इसकी स्टफिंग हम तैयार करेंगे। तो स्टफिंग के लिए क्या करेंगे, पहले हम मसाला तैयार करते हैं। तो मसाले के लिए इधर ले लिया है खड़ा धनिया हमने एक चम्मच, आधा चम्मच लिया है जीरा, चार से पाँच, पाँच से छः काली मिर्च ले ली है। जैसे भी आप लेना चाहें टेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपना तीखा काली मिर्च से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है, सो हमने चार पाँच मिर्चें डाल दी हैं। ठीक है, इसको भून लेंगे धीमी धीमी आंच पे। जैसे ये भुनेगा, भुनने के बाद इसमें डालेंगे, गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि कस्तूरी मेथी वैसे भी फ्राई पैन हमारा बहुत गर्म है, जो पैन गर्म होने के कारण कस्तूरी मेथी अपने आप ही फ्राई हो जाएगी, हल्का गुनगुनी हो जाए, बस बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है इसको। ये मसाले ठंडे हो जाए, इधर हम ग्राइंड कर लेंगे मसाले। ये देखिए हल्के से दरदरे करने हैं, बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। फ्राई पैन में हमने ले लिया है सरसों का तेल। आप रिफाइंड में, घी में, जैसे भी आप फ्राई करना चाहें कर सकते हैं। ठीक है, एक से डेढ़ चम्मच सरसों का तेल लिया है। इधर हम मसाले को भूनने के बाद हरी मिर्च डाल देंगे। इधर धनिया की डंठल है वो डाल देंगे। ठीक है, धनिया की डंठल हमने डाल दी है, अदरक ग्रेट किया था वो भी डाल दिया है। इसको भून लेंगे हल्का सा, जैसे ही हमारे ये भुन जाए, इसमें सारे मसाले, हींग डालेंगे थोड़ी सी चुटकी भर। ये डाला है काला नमक दोस्तों। इसको डालने के बाद हल्दी डालेंगे। ठीक है, गैस की फ्लेम लो रखिएगा ताकि हमारे मसाले ना जलें। तो लाल मिर्च डाल दिए थोड़ी सी, थोड़ा डाला है गरम मसाला, थोड़ा डाला है धनिया पाउडर, थोड़ा डाला है सादा नमक जो हम डेली यूज़ में खाते हैं वो। और ये हमने सौंफ रखी थी, थोड़ा सा कूट ली थी इसको, ये मेरे पास पहले से भून के मैंने कूट ली थी, कुटी रखी थी, पिसी हुई जैसे ग्राइंड करके रख रखा है पाउडर बना के मैंने, तो एक चम्मच वो भी डाल देंगे। सौंफ आप डालना चाहें डाल सकते हैं, आपको अगर टेस्ट अच्छा लगता हो इसमें आप स्किप स्किप कर सकते हैं, अगर आप ना डालना चाहें तो उसको ना डालें। इधर मसाले भुनने के बाद इसमें हमने थोड़ा सा पानी लगा दिया है ताकि मसाले हमारे जले ना, ये भुन जाएंगे जैसे ही, वैसे हम इसमें आलू डाल देंगे। ठीक है, आलू को अच्छे से इसमें मिला देना है। आलू जैसे ही हमारे भुन जाएंगे मसाले के साथ, इसमें आप मटर भी डाल सकते हैं, पनीर के टुकड़े भी डाल सकते हैं। मसाले जब हमने भूने थे ना दोस्तों तब, तो उसमें मटर मटर और पनीर के टुकड़े अगर आपके पास हो, पनीर डालना पसंद करते हो समोसों में तो पनीर के भी आप साथ में एक पीस पनीर का आलू के साथ डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इधर हमने डाल दिया अमचूर पाउडर, आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, आप एक नींबू ठीक है निचोड़ के डाल सकते हैं इसमें। इस स्टेज पे मैंने अमचूर रखा था पाउडर तो मैंने डाल दिया। इधर डाल दिया है ढेर सारा धनिया जो कि समोसे में चाँद चाँद लगा देगा हमारे। धनिए का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है दोस्तों। इधर ले लिया मैंने आटा, दो कटोरी आटा लिया था। आप जैसे भी जिस क्वांटिटी में बना रहे हैं आप देख लीजिएगा अपना। आटा थोड़ा सा ले लेंगे, इसके बाद हम डालेंगे अजवाइन, हाथ से मसल के नमक थोड़ा सा। नमक उतना ही डालिएगा क्योंकि हमारे आलू में स्टफिंग में भी नमक होगा दोस्तों। इधर हमने देसी घी ले लिया, दो से तीन चम्मच डाल देंगे। इधर दो चम्मच पहले डाला था तो मुझे कुछ कम लग रहा था क्योंकि जैसे हाथ में देखिए मसल लेंगे, अच्छे से आटे में मिला लेंगे घी, ये लड्डू नहीं बनेगा। जब लड्डू बनने लगेंगे, देखिए ये देखिए टूट रहा है अभी। थोड़ा सा एक चम्मच घी मैं और डालूँगी। आप गेहूँ के आटे की जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। आप मैदे के भी आ, समोसे बना सकते हैं या आधा मैदा आधा आप गेहूँ का आटा ले सकते हैं। जैसे भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपना करना चाहें कर सकते हैं। मुझे गेहूँ के बनाने थे क्योंकि हर बार मैदे के ही बनाते हैं तो बच्चों को कुछ अच्छा टेस्टी खिलाया जाए। गेहूँ के आटे के बच्चों को कोई नुकसान भी नहीं करेंगे दोस्तों। मैदा सेहत के लिए भी नुकसानदायक होती है तो देख लीजिएगा आप जैसा पसंद करें, आप हाफ़ आट, हाफ़ कप आटा, हाफ़ कप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। पूरा मैदे में बनाना चाहे तो मैदे में। इसको रेस्ट करने रख देंगे, रेस्ट हो गया हमारा आटा। देखिए आटा बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी डो नहीं लगाना है, ठीक है। जितना पूड़ी का आटा हमारा होता है इस तरह से लगाना है। बस एक लोई काट लेंगे हम, इसके बाद क्या करेंगे, इसको हम चकले पे रखेंगे और अच्छे से रोल रोल खूब अच्छे से घुमा देंगे इसको, ठीक है? अच्छे से घुमा देंगे। आप छोटी छोटी पूड़ियाँ निकालना चाहें, जैसे ओवल शेप में जो पूड़ी बनाते हैं समोसे के लिए, वो भी आप समोसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ छोटे मिनी समोसे बनाए थे तो उस हिसाब से मैंने आपको दिखाएँगे दोस्तों। पूरी जैसे रोटी के बनाते हैं, उस हिसाब से हम रोटी इसको, रोटी के शेप में पूरा राउंड शेप कर लेंगे, ठीक है? पूरी चकले के पे ही आ जाएगी रोटी, इतनी बनाएँगे। इसको बीच से कट करेंगे, इसमें आठ हिस्से हम करेंगे, ठीक है? ये देखिए, चार हो गए हमारे, इधर छः हो गए हैं, इधर आठ हो गए। आज हम आप बनाने जा रहे हैं आपको थोड़ा हट के हट के डिज़ाइन में समोसे, शायद आपने पहले देखी भी होगी तो ये मेरे को बहुत पसंद है इस तरह के बच्चों को। बहुत अच्छे लगते हैं टिफ़िन वगैरह में, लंच बॉक्स में आप बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। सॉस का पाउच रख दीजिएगा, चटनी, ग्रीन चटनी भी आप बच्चों को दे सकते हैं टिफ़िन में। समोसों समोसों के साथ बच्चों को पता है लंच इसी तरह का चाहिए होता है, बच्चे अलग अलग तरीके का लंच ले जाना पसंद करते हैं, तो आप बच्चों को ये टिफ़िन में दे सकते हैं। बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं इसको ले जाने से।
अब मन से खाते भी हैं। बाकी पराठा पूड़ी अगर रोज़ आप देंगे तो बच्चे ऊब जाते हैं, नहीं खाते हैं। ये देखिए इसकी शेप कैसे मैंने बनाई है, इस तरह से आप ये ज्वाइन करिए, इसका कोना उठा के ऊपर आके पूरा इसको फोल्ड कर दीजिए, यहाँ मतलब टक कर दीजिएगा, ठीक है। इसको टक करने के बाद हाथ से इसमें पानी लगा दीजिएगा दोस्तों, ताकि ये चिपक जाए, क्योंकि हमारा जो आटा था उसमें हमने मोयन डाला है घी का, तो वो खुलने का डर होता है। इस तरह से सारे समोसे बना के तैयार कर लेंगे, ठीक है। और प्लीज़ अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो like शेयर subscribe कर दीजिएगा दोस्तों। मेरे, मेरी वीडियो आप में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो, ज़रा सी भी मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 दोस्तों like करके जाइएगा एंड subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन की बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप प्लीज़ भूल जाते हैं दोस्तों, तो ऐसा मत कीजिए। आप प्लीज़ थोड़ी सी मेरे को सपोर्ट करिए ताकि मैं और अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँ। हम्म, इस तरह से आप मेरे को सपोर्ट करेंगे तो मैं इससे अच्छी भी वीडियो बनाऊंगी आपके लिए। मुझे बहुत मोटिवेट मैं होती हूँ दोस्तों, आप लोग अगर ज़रा सा भी मुझे सपोर्ट करेंगे तो कहते हैं ना कि आगे आप ही सहारा है, आप ही लोग हमको सपोर्ट करेंगे तभी तो हम आगे बढ़ेंगे ना। तो ऐसे तो हम कैसे करेंगे, मेहनत हम कर रहे हैं, सपोर्ट आप करिए प्लीज़ दोस्तों। like शेयर subscribe subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। ये देखिए हमारे समोसे कढ़ाई से बाहर निकल आए हैं, अच्छे अच्छे गरम गरम कुरकुरे कुरकुरे। ये देखिए बनाइए और बच्चों को खिलाइए, परिवार में सबको खिलाइए, सब लोग बहुत खुश होंगे। कोई गेस्ट आता है उसके लिए आप सॉस के साथ, मीठी चटनी के साथ, धनिया की चटनी के साथ जो कि मैं पीस रही हूँ दोस्तों। ये देखिए मैंने ले लिया मिक्सी का जार, इसमें ले लिया धनिया के डंठल आप अगर हो तो ढेर सारे डंठल डाल दीजिएगा धनिया के, उसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है, ठीक है। तो धनिया के डंठल, धनिया अब इस समय खूब अच्छी आने लगी है। जीरा डाल देंगे, हींग डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे। मैंने लहसुन नहीं डाला है दोस्तों, लहसुन मत डालिएगा। ये दही वाली चटनी है, इसमें दही दो चम्मच डाल के काला नमक ज़रूर डालिएगा, हींग ज़रूर डालिएगा। इस, इस ये चटनी इतने टेस्टी दोस्तों लगती है। लहसुन बिल्कुल मत डालिएगा, कई लोग लहसुन डाल देते हैं हरी धनिया की चटनी में, तो इसके साथ लहसुन वाली चटनी नहीं अच्छी लगती दोस्तों। आप दही डाल के बनाइएगा, चटनी का इतना टेस्ट अच्छा लगता है। समोसे देखिए कितने क्रिस्पी हैं, टूट आप देख सकते हैं दोस्तों, तोड़ने तोड़ रहे हैं तो किस तरह से लग रहे हैं। आइए टेस्ट कर लीजिए और इन्जॉय कीजिए। मेरी प्लीज़ वीडियो पूरी फुल भी वॉच कीजिएगा, मेरी वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। like शेयर subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों, और आगे मैं आप लोगों के लिए और अच्छी वीडियो लाऊंगी। सो प्लीज़ thank you दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।